गुट मॉर्निंग बच्चों हमारे यूट्यूब चैनल निक लर्निंग और पैसन में आपका स्वागत है हम अपनी एक नई प्लेलिस्ट जारी कर रहे हैं इस प्लेलिस्ट में आपको बिज्ञान हिस्ट्री जोग्रोफी और आपको बताए जाएंगे इसमें आपको नॉलेजफुल जानकारी दी जाएगी जो आपके एक्जाम के लिए अच्छी होगी और आपको जानकारी के लिए भी तो हम आपकी जिग्या साथ को सांथ करने के लिए एक नई प्रेलिस्ट लेकर आ रहे हैं तो हमारे वीडियो को सिर्फ हिन्यों के ही नेता नहीं है वलकि गरीव पिछले और हर दवे हुए बर्ग के नेता है और इसलिए और नमक सत्यागर्या दांडियात्रा प्रारंब की थी जिससे कि हम आम आदमी को फाइदा मिल चुके और अंग्रेज़ों के खिलाफ एक जन संगर्स तैयार हो सके अधिम लिए हमें हजारों सैक्रों की कुरवानियां देनी पड़ी है तब जाके आज हम सुक्षली हवा में सांस ले पा रहे हैं तो आज हम इसी बचार्चा करते हैं आज का हमारा चुब इस पेशल फैक्स है वह है डांडी मार्च या नमक सत्याग्रह इस वीडियो में हम आपको डांडी मार्च की संपूर्ण जानकारी देंगे यहां पर आप चेतर देख रहे हैं यह हमारे रास्ट बदा मात्मा गांधी की तस्वीर है हाथ मेलाथी तन पर एक मेला सबस्त्र और साथ में यहां पर उनके सयोग्यों की सत्याग्रहों की भीर सी लगी हुई है अपने 78 अनवाईयों के साथ गांडी जी ने 12 मार्च के दिन 1930 12 मार्च 1930 को नमक कानून की खिलाफ खड़े होने के लिए एक आवाज दी 12 मार्च 1930 को सभी को जन सम्मूं को एकर्टित करके 13 मार्च से लेकर के 6 अपरल तक चले इस संगर्स में गांडी ही को आप देख रहे हैं दान्डी मार्च की सुरुवात मात 78 सत्या ग्रहियों से हुई थी यहां पर एक आप मैप देख रहे हैं मैप में आप देख रहे हैं गुजडात के यह गुजडात के एक सावर मत्री आस्रम से होते हुए 395 किलो मीटर जानी की 250 मील की लगवग यात्रा करके अरब सागर के नजदीक अरब सागर के तड़ के नजदीक एक दान्डी में यहां पर क्या हुआ दान्डी मार्च की सुरुवात 78 अटतर सयोग्यों सत्या ग्रहियों से हुई थी और यहां जल्द ही 50,000 प्रदर्संकारी बापू के साथ इसमें सामिल हो गए एक सफेद आन्डी सी चलने लगी क्योंकि इस दान्डी मार्च में सभी लोग सफेद बस धान करके समलित हुए थे इस मार्च में हर उम्र और छेत्रों से आए लोग सामिल हो गए थे 16 साल के विटर लीडा था ठकर सबसे कम मुम्र के सत्याग्रही थे इसे सफेद भैती नदी कहा गया क्योंकि सभी सत्याग्रहीों ने सफेद खादी पहना हुआ था कि नमक सत्याग्रह के साथ उससे में कुछ और शच्चाग्रही वह थे इस दो प्रमुक सत्याग्रह अलग से हैं एक है वैदर रन्रियम उयदरन्यम मार्च में क्या था गांधी के सयोगी और भात में भारत के जो पहले गवर्णर जेनल बंने वाले थे उनका नाम आप सभी जानते हैं श्री राज गोपालाचारी ने तुरुचरापली से समुध तमिलाडु तट पर वेदरन्यम तक एक नमक मार्च का आजन किया था राजा जी को अंग्रेजों ने अवेद नमक बेचने के आरोप में ग्रफतार किया था दूसरा वेदरन्यम मार्च इसको भी नमक त किया इसमें कई सत्याग्रियों को पुलिस ने पीटा और सरुनी नाड़ु को गिरिफतार कर लिया गया नमक करका काराण क्या था देखिए अंग्रेजों की इक मोनोपॉली थी जिसमें आपको भारती सांवानों पर भारी ट्रेक्ट लगाना और नमक एक जन सामान की एक महत्पूर आवस्चक्ता होती ये विना नमक के जन सामान नमक की तो हर देख्ट को आवसकता होती है और ने इस पर भी एक टैक्ट लगा दिया इसके ब्रोद में गांदी ने कया किया लार्ड इर्विन तत्कालिन वैसर लार्ड इर्विन को पत्र लिखा और इसके बारे में ब्रोज इताया और उने इस वाद पर इंकार किया तो गांदी ने कहा नहीं मैं इसके लिए ब्रोद करूँगा और इसके साथ में बिटे सामराज की नीव हिला रहा हूँ और उने क्या किया छे अफ्रेल को और अफ सागर पर पहुंचने पर बापु ने अबैद नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा और सभी सत्याग्रेयों ने भी यही किया और अबैद नमक को करीदा और अंग्रेजों के नमक कानून को दता बताते हुए सब लोगों ने सत्याग्र कि रहा पर चलते हुए डान्डी मार्च किया और नमक बना करके नमक कानून को तोड़ दिया एक प्रस्ट आता है कि नमक सचाग्रे कब और क्यों प्रादम किया गए देखिए नमक सचाग्रे बारे मार्च 1930 को मातमा गांडी ने नमक पर टेक्ट लगाने के अंग्रेज़ों क कि फैसले के खिलाफ एहमदावाद में सावरमती आस्रम में नमक सचाग्रे की सुरुबात की इसके तैट समुद के किनारे बसे एक गांडी तक 24 दिन की लंबी यात्रा की गए और यहां पहुंचकर गांडी जी के नित्थत में हजारों लोगों ने नमक कानून को तोड़ा प्रस्ण है कि सरोज 6 अपरेल 1930 को क्या हुआ था सरोजनी नाइडू भी दानडी यात्रा अंदूलों में सामिल होई दिन प्रदिन अधिक से अधिक लोग महत्मा गांडी के साथ जोड़ते गए आखिकाल 5 अपरेल 1930 को महत्मा गांडी और उनके अनुवाई 6 अपरेल 1930 को द प्रस्ण है नमक कानून क्या था 1882 में बने भारती नमक कानून ने सरकार को पुना एकारिकार इस्थापित करा दिया और 12 मार्च 1930 को 89 अनुवाईयों के साथ गांदी सावर मती से दानडी चले और 6 अपर 1930 को नमक कानून तोड़ दिया और बिटिस के जासन के अंत की गोष प्रस्ण बहुत इंपर्टेंट पूछा जाता है तो नमक मार्च से नमक सत्यागरे दानडी मार्च और दानडी सत्यागरे के नाम से ब जाना जाता है महत्मा गांदी के नेतर्त तुम्हें आपन वेशिक भारत में अहिंसक सब्यूने अवग्या का रिधा रात में कितियों नहीं नमक बेचा जाता है तो लोग एक फैट्स है ये भी आप समझ लीजिए इसको लोग नमक को देवी लक्षमी का रूप मानते हैं ऐसे असलिए है क्योंकि प्राणिक जुनों में वस्तु विन्मे अवदी के दोदान भी नमक एक मुद्रा हुआ करता था संध्या को वहाँ समय माना जाता है चब तेवी लच्च में किसी कर्म प्रविश्च करती हैं और वहीं रहती हैं इसलिए लोग साम के बाद नमक उधार गिना नहीं चाहते हैं एक बैज्यानिक प्रस्ट भी हम आपसे पूछते हैं दो दिन तक नमक नहीं खाने से क्या होता है लिकिर नमक से होने वाली हानी इसका नाम होता हाई पोनेट्रीमिया गंबीर मामलों में सरीर में सोडियम का कम इस्तर मास्पेशियों में एटन मतली उल्टी और चकर का है तो वीडियो अच्छा लगे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें बहुत बहुत धन्यवाद